मुजाहिद बस कर्मचारी ने युवती से की छेड़खानी, पीड़िता ने 100 डायल में लगाया फोन, लोग बोले हमसे भी बदतमीजी कर रहा था शख्स। सिवनी और नागपुर के कुछ यात्री जबलपुर से नागपुर जाने वाली मुजाहिद बस में शाम के समय आ रहे थे। धूमा से लगभग 15 किलोमीटर पहले धारपाटा के समीप बस खराब हो गई। यहाँ बस रुकने पर एक युवती ने बताया कि बस के कर्मचारी ने उसके साथ छेड़खानी की। इसके बाद युवती ने 100 डायल में फोन लगाया। साथ ही यात्रियों ने भी धूमा थाना प्रभारी को फोन लगाकर घटना के बारे में बताया। डायल 100 और धूमा पुलिस मौके पर पहुंची। यहां युवती ने पुलिस कर्मियों को बताया कि मुजाहिद बस का कर्मचारी उससे छेड़खानी कर रहा था और उसे बैड टच किया। पुलिस ने उस बस कर्मचारी का नाम और एड्रेस लिख लिया और उसे समझाइश दी। कार्रवाई के लिए अड़ी युवती, लेकिन युवती काफी नाराज थी। उसने कहा कि इस तरह के लोगों के कारण ही महिलाएं असुरक्षित हैं। यात्रियों ने भी पुलिस को बताया कि बस खराब हो जाने के कारण उन्हें लगभग दो घंटे तक परेशान होना पड़ा, क्योंकि बस कंडक्टर न ही पैसे वापस दे रहा है और न ही अन्य बस में बैठा रहे हैं। इस तरह बस स्टाफ की मनमानी से बुजुर्ग, महिलाएं, बच्चे भी काफी परेशान होते रहे। बस बहुत रात में सिवनी पहुंची। अन्य यात्रियों ने भी बताया कि बस कर्मचारी उनसे भी दुर्व्यवहार कर रहे थे। सिवनी में काफी देर खड़े रखने के बाद बस ड्राइवर बस को नागपुर की तरफ ले गया। गुस्साए यात्रियों ने कहा कि मुजाहिद बस के संचालक की मनमानी से वे काफी परेशान हो रहे हैं। फिलहाल पुलिस ने छेड़खानी करने वाले का नाम तो लिख लिया था, लेकिन क्या कार्रवाई हुई यह जानकारी नहीं लग पाई है। ज्ञात हो कि बीते 2 जून 2023 को मुजाहिद बस कर्मचारी द्वारा बस में सवार कुछ यात्रियों से मारपीट कर उनसे पैसे छुड़ाने का मामला सिवनी जिले के गोपालगंज चौकी पहुंचा था, जहां किसी नेता का फोन आ जाने पर मामला ठंडे बस्ते में चला गया था। वहीं फिर से मुजाहिद बस कर्मचारी द्वारा इस तरह की हरकत करना कहां तक लाजमी है। इस तरह से महिलाओं से छेड़खानी बस कर्मचारी कर रहे हैं, जिससे महिलाएं असुरक्षित महसूस कर रही है। यदि ऐसे लोगों पर कार्रवाई नहीं होती तो इनके हौसले बुलंद होते रहेंगे।